जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, मैं Rahul Raj, all Indian jobs में आपका स्वागत है। हम आज बात करने वाले हैं आपको आईटीबीपी के अंतर्गत ये भर्ती निकल के आ चुकी है ट्रेड्समैन की। इसके मैंने ऑलरेडी आपको बहुत सारे वीडियो मैंने बता चुका हूँ। आज आपको इस वीडियो में हम बात करेंगे आपको सिलेबस के बारे में, ठीक है, कि आपको सिलेबस क्या है और साथ ही बात करेंगे आपको किस किस चैप्टर से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सबसे महत्वपूर्ण बात ये बता दूं आपको कि जो आपको बात करने वाले हैं ना कि किस किस चैप्टर से प्रश्न पूछे जाएंगे, ये सबसे महत्वपूर्ण बात हम बात करने वाले हैं। तो अगर आप आईटीबीपी ट्रेड्समैन का फॉर्म फिल कर दिए हैं तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। और साथ ही आज आप सभी भाइयों को रक्षाबंधन की ओर से ढेर सारी बधाई और बहनों अपने भाइयों को प्यार से राखी बांधिए और रक्षाबंधन मनाइए। आइए इस वीडियो में चलते हैं, कहीं भी डाउट हो कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको थोड़ा सा भी डाउट हो कमेंट करिएगा। हम इस वीडियो में ज़्यादा नहीं, हंड्रेड लाइक्स की आपको सपोर्ट करना चाहिए थे तो हंड्रेड लाइक्स कंप्लीट कर दीजिए और हमें आने वाले वीडियो में आपको इससे बेहतर करके हम आपको लाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो मेरे प्यारे भाइयों, वीडियो शुरू करने से पहले आपको सबसे पहले हम बता दें आपको सिलेक्शन प्रोसेस क्या रखा गया है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपका फिजिकल्स होगा, ठीक है मेरे भाई। फिजिकल्स में आपको हाइट देखा जाएगा, चेस्ट देखा जाएगा, वेट देखा जाएगा और आपका रनिंग होगा और हाई जंप होगा और लॉन्ग जंप होगा। इसके लिए मैंने ऑलरेडी आपको वीडियो बना चुका हूँ, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो जाकर देख सकते हैं। जैसे आपको फिजिकल्स पास करेंगे तो उसके बाद आपका रिटन एग्जाम होगा, ठीक है ना। हमारे यहाँ मिस्टेक हो चुका है, आपसे फिर से बोल रहा हूँ कि आपका नंबरिंग में थोड़ा मिस्टेक छूट गई। ये आपका लिखित एग्जाम होगा दूसरे नंबर में, ठीक है। उसके बाद आपका ट्रेड टेस्ट होगा। जो मेरे भाई रिटन एग्जाम क्वालिफाई कर जाएंगे उन्हीं को लिए आपको ट्रेड टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। ये बात फिर से मैं कह दूं कि फिजिकल्स के बाद आपका रिटन एग्जाम ही होने वाला है। रिटन एग्जाम क्वालिफाई करने के बाद आपको ट्रेड टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। ट्रेड टेस्ट अगर आप क्वालिफाई कर जाते हैं तो फिर आपको मेरिट लिस्ट बनेगा, मेरिट लगेगा। फिर मेरिट के बाद आपका डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई किया जाएगा और आपका मेडिकल्स लिया जाएगा और फिर आपका ज्वाइनिंग कंप्लीट करके और आपका सिलेक्शन कर लिया जाएगा। ये तो थी आपको सिलेक्शन प्रोसेस। आगे चलते हैं। हाँ, इस वीडियो में आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को हंड्रेड लाइक्स कंप्लीट करना है, प्लीज़ लाइक कर दीजिए। हम आने वाले वीडियो में और इससे बेहतर करके लाएं और आप लाइक करते हैं तो हमको मोटिवेशनल मिलता है कि हम आपको और भी अच्छा अच्छा वीडियो प्रोवाइड करें। अब हम बात करने वाले हैं लिखित एग्जाम के बारे में, ठीक है ना। इसलिए कि फिजिकल्स की मैंने ऑलरेडी इसकी वीडियो बना चुका हूं, तो आप लोगों का कमेंट आया था कि इसका सिलेबस के बारे में बता दीजिए, ठीक है। तो सबसे पहले आपको जो लिखित एग्जाम होंगे, ये आपका एग्जाम ऑनलाइन होने वाला है। कैसे होगा भाई रे भाई? ऑनलाइन एग्जाम होगा जो आपको पचास अंकों का होगा, ठीक है। और पचास प्रश्न पूछे जाएंगे, वो भी कैसे वस्तुनिष्ठ प्रश्न रहेंगे। जो आपको वस्तुनिष्ठ प्रश्न एक ऑप्शन सही रहेगा, तीन ऑप्शन गलत रहते हैं, ठीक है ना। जो आपको एक क्वेश्चन में चार ऑप्शन रहते हैं। इस प्रकार से जो लड़के नए हैं उनके लिए आपको थोड़ा सा नया लगेगा, लेकिन जो पुराने होंगे इसके लिए तो और भी ये सब एक्सपीरियंस वाली बात होती है। फिर ये बात करते हैं प्रश्न जो रहेंगे आपको हिंदी और English Langauge में रहेंगे। आप तो एग्जाम हो सके तो आप हिंदी लैंग्वेज में दे या English Langauge में दे, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है, ठीक है। परीक्षा का अवधि मतलब समय अवधि आपको टोटल साठ मिनट रहने वाला है, ठीक है ना, एक घंटा। और एग्जाम में क्वेश्चन पूछे कितने जाएंगे आपको पचास, तो आपको दस मिनट एक्स्ट्रा मिल रहा है, तो इसलिए आप जितना जी जान लगाकर आप अपने रिटर्न पर एग्जाम पर फोकस करिए कि समय आपको क्या हो बढ़े नहीं और समय कम हो, और जो हार्ड क्वेश्चन हो उसमें आपको समय ज़्यादा मिले और आप इसे अच्छी तरीके से सॉल्व कर पाएँ। उसके बाद हम बात करेंगे आपको किस किस विषय से किस प्रकार आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इसके रिगार्डिंग बात कर लें। जो आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे समान जागरूकता यानी समान ज्ञान से जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे टोटल पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये आपको बता दूं, देखिए रीजनिंग और मैथ सारे लड़के बना लेते हैं, लेकिन जो जीके जीएस के क्वेश्चन पूछते हैं इसी में थोड़ा आपको नंबर कटता है, इसलिए आप इस पर ध्यान देना शुरू कर दें, ठीक है ना। ये आपको इसलिए कहीं से भी पूछा जाता है, ठीक है ना। तो चलिए इसमें हम बात करने वाले हैं टोटल क्वेश्चन कितने मिलेंगे, पंद्रह मिलेंगे। गणित की बात कर ले, गणित में भी आपको टोटल सॉरी दस क्वेश्चन मिलने वाले हैं। और उसके बाद हम बात करते हैं आपको रीजनिंग के, जो रीजनिंग के जो क्वेश्चन होंगे वो भी आपको पंद्रह क्वेश्चन रहने वाले हैं। उसके बाद बात करते हैं हिंदी और इंग्लिश। देखिए आपको या तो हिंदी सॉल्व करना है या तो इंग्लिश सॉल्व करना है, दोनों में से एक ही सब्जेक्ट को सॉल्व करना है, ठीक है ना। दोनों में से आपको एक सब्जेक्ट को सॉल्व करना है और आपको टोटल क्वेश्चनों की संख्या क्या हो जाएगी, दस, ठीक है। और ये जो आपको टोटल क्वेश्चनों की संख्या हो जाएगी पचास क्वेश्चन हो जाएंगे और आपका समय अवधि रहने वाला है मात्र साठ मिनट यानी एक घंटे का रहने वाला है। स्क्रॉल करेंगे, अब बात करें, देखिए अब बात आ रही है किस किस चैप्टर से पूछे जाएंगे प्रश्न, इसके रिगार्डिंग हम बात करें। पहले समान जागरूकता और समान ज्ञान से जो पूछे जाएंगे, देखिए आपको इसमें क्या पूछे जाएंगे, भारत से जुड़ी हुई सारी अपडेट पूछे जा सकते हैं, ठीक है ना। इसमें आपको देखिए यहाँ आपको सबसे पहले बता दें भारत के, भारत और उनके पड़ोसी देशों से संबंधित प्रश्न शामिल रहेंगे। विशेष रूप से खेल, इतिहास, संस्कृत, भूगोल, अर्थशास्त्र, राजनीतिक शास्त्र और आपका भारतीय संविधान से और विज्ञान से क्वेश्चन रहने वाले हैं, ठीक है। ये किस किस से रहेंगे आपको यहाँ आपको दिख गया। अब ये तो था आपका जो जनरल रहते हैं सब्जेक्ट और आपको अब यहाँ देखिए आपको वर्तमान में हुई घटना हर दिन का, यानी आपको करंट अफेयर से भी क्वेश्चन आपको रहेंगे, पंद्रह क्वेश्चन रहेंगे। तो आपको सीधी से बता दे, आपको देखिए अंतर्राष्ट्रीय से समझिए कि पांच क्वेश्चन हो सकते हैं और ठीक है वर्तमान मतलब करंट अफेयर से पांच क्वेश्चन आ जाएगा और आपको खेल से संबंधित और साइंस से संबंधित मिलाकर आपको पांच, इसी पांच पांच तरह के आपके क्वेश्चन रहे, टोटल पंद्रह क्वेश्चन आपको जी के जी एस से पूछे जाएंगे। उसके बाद हम बात करते हैं आपको मैथ के मैथ के किस किस चैप्टर से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है ना। जैसे कि आपको देख लिए यहाँ से देख, संख्या प्रणाली, पूर्ण संख्या, दशमलव, भिन्न, मौलिक, मौलिक अंक, ठीक है, प्रतिशत, अनुपात से अनुपात, औसत, ब्याज, लाभ हानि, छूट, छूट और क्षेत्रमिति, समय और दूरी, अनुपात और समय और समय और कार्य से संबंधित आपके प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। उसके बाद रीजनिंग की बात कर लें, रीजनिंग में आपको पता होगा कि आपको जो रीजनिंग होंगे एक मौखिक रीजनिंग होता है और एक आपको लिखित, जीरो बिना पेन से ही बनाते हैं उसे आप क्या बोलते हैं, मौखिक बोलते हैं, ठीक है। और लिखित वाले थोड़ा आपको जो पेन का और दिमाग का उपयोग करते हैं उसके क्वेश्चन पूछेंगे। आप इसमें भी देख सकते हैं और आपको इसमें भी देखिए, जैसे कि आपको क्या बोलते हैं, संबंध से यानी ब्लड रिलेशन से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है ना। इसी प्रकार से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और हिंदी इंग्लिश की बात कर ले, जिसमें आपको मुख्य रूप से शामिल होंगे शब्द, विलोम शब्द, वाक्य त्रुटि, वाक्य शुद्ध सुधार, रिक्त शब्द और उसके समझ में आपको रहने वाले हैं। टोटल आपको इसी इसी चैप्टर से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो फ्रेंड इस तो मैं आपको बता दिया, अगर आपको इसके बाद भी कहीं डाउट हो कि, कि किसी प्रकार का प्रॉब्लम हो तो कमेंट करें। आपके कमेंट का ही हम इंतजार करते हैं कि आप क्या कमेंट करते हैं, उस पर हम वीडियो बनाकर आएँ। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।